अधर्मी को मारना धर्म है प्रथवीरा चोहान ने सोलह सत्रह बार मुहम्मद गौरी को छमा किया बोलो हाँ प्रथवीरा चोहान ने मुहम्मद गौरी को सत्रह बार छोड़ा और एक बार उसने पकड़ लिया तो उसने एक बार नी छोड़ा तो जादा तुम धर्म का पाठ जादा तुम धर्मात्मा ना बनो तुम जादा धर्मात्मा बनोगे तो मुहम्मद गौरी तुमारी आखें फोड़ देगा इसलिए जैसे मार सको दुष्टों को मारो यही धर्म है छोड़ दोगे तुमारी आखें पूड़ जाएंगे सही वक्त पर मार दिये होते जिन्ना जिन्ना ने भारत के टुकडे करा दिये माहत्मा गांधी से कहा हमें अलक देश चाहिए 2-4 ठपड मार दिया होता महमत जिन्ना को माहत्मा गांधी ने दो चार ठपड मारके किनारे कर दिया होता, तो आज भारत के तीन टुकड़े ना होते, पाकिस्तान बांगलादेश, दो टुकड़े हो गए भारत के, दुष्टों को मारो, मानो मत इन दुष्टों की बात, जिन्ना को मारना था, उसके चक्कर में लो, ना मुसलमान न वहीं रह पाए, ना यहीं रह पाए, ना हिंदू रह पाए, ना यहीं रह पाए, अब बाटे थे तो बटवारा भी ठीक ठीक नहीं कर पाए, बटवारा करता नहीं, आज कल कुछ बूड़ों को बटवारा करना नहीं आता, इसके कारण बच्चों में जगड़ा होता रहता है, ब तो आज के बाप सही कर रहे हैं, बोलो हाँ, देश का बटवारा हुआ, सही था या गलत था, बताओ, देश का बटवारा सही था या गलत था, ये डिसीजन, ये निरने सही था, या गलत था, गलत था, सही था, तो फिर भेज देते सब को वहीं, ये रोज-रोज का रहना ना र हर निरणे बूढ़ों ने सही लिया है ऐसा नहीं कह सकते आप कुछ डिसीजन बूढ़ों ने गलत निरणे लिये हैं जिसका खामे आजा आज तक हमारे देश के 1947 के बाद आज तक हमारे देश के लाखों जवान मारे गए इन लाखों जवान के मरने का जिम्मेदार कौन है मुझे बताओ आतंकबाद पाकिस्तान ना होता तो आतंकबादी की समस्या ना होती लाखों जबान मारे गए आज तक आजादी से लेकर आज तक कौन जिम्मेदार है बटवारा जिम्मेदार और वो लोग्जमेदार हैं जिनने बटवारा किया है इनकी हत्या उनके माथे है जिननों निस ने बटवारा किया तो ठीक से क्यों की react एक बात बताओ हमारा देश कितना शांती प्रिय था कोई जगडा नहीं कोई विवाद नहीं कोई टैंसन नहीं जब अरजस्ती का ये पाकिस्तान उलज गया शांती से जीवन जी रहे थे आए दिन ख़वर सुन्य को मिलती इतने लोग मारे गए सैना मारी गए क्या जरूरत क्या थी क्या जरूरत थी बटवारा करने के अच्छा एक बात बताओ जब बटवारा हुआ तो पाकिस्तान से ट्रैने जब आती थी तो हिंदूओं की लासों से भरी ट्रैन आती थी ये बास सही है कि गलत है हिंदूओं की लासों से भरी होई ट्रेन आती थी पाकिस्तान से हिंदुस्तान बोलो हाँ ये बास सही है या गलत है लाखों बेटियां लाखों बेटे, माता पिता, बच्चे विछड गए क्या गुजरी होगी एक आदमी के गलत निर्णे लेने से लाखों निर्दोस जनता मारी गई बताओ उन जनता की हत्या का पापी कौन है वो हत्यारा कौन है किस पर वो हत्या जाएगी उन्हीं पर जाएगी जनोंने बाटा एक गलत डिसीजन से लाखों हिंदू मारे गए थे मारे नहीं गए लाखों हिंदू बेघर हो गए बेहन बेटियों की सरयाम लाज लूट ली गई बच्चों को काट दिया गया एक गलत निरने से इतनी छती तो अंग्रेजों से नहीं हुई जितनी छती देश का बटवारा करने के बाद हो गई ये आकस्मात अचानक देश की आजादी अच्छी थी पर बटवारा अच्छा नहीं था इसलिए कहता हूँ बेना विचारे जो करें सो पांचे पचिताएं काम बिगाडें आपनों जग में होत हसाएं मैं कभी सही नहीं ठैरा सकता उन लोगों को जिनों देश का बटवारा किया हूँ अब तो यादें पुरानी हो गई साहब पूछना कभी उन लोगों से जन्नी अपने बच्चों को खोया था उस बटवारे में परिवार को खोया था बटवारे में धूड़े नहीं मिले बच्चे लासे नहीं मिली उनकी आज तक लापता हैं इसलिए एक गलत निरने सारी जिन्दगी रुलाएगा किसी का हो मेरा ही क्यों नहीं हो आपका ही क्यों नहीं हो किसी का ही क्यों नहीं हो गलत निरने लेने से बच्चों सही निरने लो भाई भाई ना लड़ो पापी कैसा भी हो पापी को मार देना धार मार इसलिए जैसे दुरियोधन को अधर्म से मारा गया क्योंकि दुरियोधन जैसे पापी को अधर्म से मारना धर्म था उसी तरह बाली जैसे लोगों को अधर्म से मारना ही धर्म था